इस समय सभी बिग बॉस OTT का बड़े ही बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं। जल्द ही ये शो वूट पर स्ट्रीम करने वाला है। वही कई सारे कंटेस्टन्स के नाम भी सामने आने लगे हैं। इस लिस्ट में दिव्या गरवाल का नाम भी शौमिल है। तो चलिए आज की हमारी इस खास रपोर्ट में जानते हैं दिव्या गरवाल से जुड़े कुछ unknown facts। दिव्या गरवाल का जन्व 4th December 1992 में हुआ। उनका पालन पोशन मुंबई में हुआ। दिव्या घर की बड़ी बेटी हैं। वही वो अपने छोटे भाई प्रिंस अगरवाल से बहुत प्यार करती हैं। दिव्या को बचपन से डांसिंग का बहुत शौक था इसके चलते उनकी रूची मॉडलिंग और टेलिवेशन की तरफ बढ़ी। दिव्या को डांसिंग का काफी शौक है। उन्होंने ग्राजुएशन की पढ़ाई के दोरान टेरेंस लूइस डांस अकैडमी को जोईन किया था चहां उन्होंने एक साल तक डांस सीखा और अपनी खुद की डांस अकैडमी एलिवेट डांस इंसिटीट को शुरू किया। अपने शुरुवाती करियर के दोरान दिव्या ने शुलपाशेटी और इलियान डिक्रूस जैसे प्रसिद अभीनीतरू के विग्यापनों को कोरियोग्राफ किया है। इतना ही नहीं दिव्या ने कमेर्शिल अड़ फिल्म में एक पाकिस्तानी कोरियोग्राफर को असिस्ट किया था। वही उन्होंने IPL 2010 के लिए कोरियोग्राफी की थी जिसमें उन्होंने लगभग 3000 डांसर्स को ट्रूइन किया था। दिव्या खुद कई अड़ फिल्म्स कर चुकी हैं। उन्होंने L'Oreal, Kellogg's, K, Head & Shoulders जैसे कई पॉपिलर ब्रैंट्स के साथ काम किया है। वही वो कई म्यूजिक वीडियोज में भी काम कर चुकी हैं। दिव्या ने टालेंटेट दिवा इंडियन ब्यूटी पेजिंट में भी पार्टिसिपेट किया। वही उन्होंने साल 2015 में मिस्ट नवी मुंबई का खिताब अपने नाम किया। दिव्या को जादा फेब तब मिली जब उन्होंने पार्टिसिपेट की MTV स्पिट्स विला सीजन 10 जिसे रन्वी जैसिंग और बी टाउन अक्ट्रिस तनि लियोनी ने हूस्ट किया था। इस शो के दौरान दिव्या रोमांटिकले इंवाल्व हुई अक्टर और मॉडल प् उन्सूट से वही इस शो के दौरान दोरोने खुबसूर के आवटोरी इसके बाद वो रोडी जी रियल हीरोस, पंच बीट, रागीन MMS रिटर्न जैसे प्रोजेक्ट्स में नजर आईं। दिव्या गरवाल काफी ब्रिलियंट और मल्टी टैलेंटेड इंसान हैं। उन्हो वरूसूत के साथ कोई ना कोई व्लॉग शेर करती हैं। बता दे कि उनके यूटूब चैनल का नाम है दिव्या वरून। वल आपको हमारी ये खास रिपोर्ट कैसी लगी। बताइए हमें कॉमेंट सेक्शन में। और अल्सो डू लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब टू मसाला on Facebook, Instagram and YouTube.